उमरिया में जनसभा को संबोधित करते मध्य प्रदेश Congresss चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष Jyotiraditya sindhiya ने उमरिया जिले के मानपुर विधानसभा क्षेत्र में प्रदेश और Congresss सरकार पर जमकर हमला बोला। स्थानीय स्टेडियम में आयोजित जनसभा में उन्होंने देश की आज़ादी में और आज़ादी के बाद खड़ा किए गए विकास के बुनियादी ढांचे में Congresss के योगदान का जिक्र किया है। उन्होंने कहा, आज देश में चाहे किसी भी क्षेत्र को ले लीजिए, जो कुछ है वह Congresss का बनाया हुआ है। देश में जो भी विकास हुआ वह Congresss ने किया। Bjp शासन के इस साढ़े चार सालों में जो कुछ हुआ वह तो देश देख ही रहा है और पछता भी रहा है। राजीव गांधी की दूरदृष्टि और संचार क्रांति की बदौलत आज देश के हर हाथ में मोबाइल है। सिंधिया ने कहा, Bjp चुनाव जीतने के लिए राम की बात करती है, हमेशा कहती है कि मंदिर नहीं बनाएंगे मगर तारीख नहीं बताएंगे। राम का मंदिर तो नहीं बनाया मगर Mahatma gandhi के हत्यारे नाथूराम गोडसे का मंदिर जरूर बना दिया। उन्होंने अपने फेसबुक पेज पर भी इस जनसभा की तस्वीरें पोस्ट करते हुए लिखी कि Bjp सरकार की जनविरोधी नीतियों से परेशान आमजन ने आने वाले विधानसभा चुनाव में परिवर्तन की तैयारी कर ली है। उमरिया जिले के मानपुर में परिवर्तन रैली में उमड़े जनसैलाब ने इसके स्पष्ट संकेत दे दिए हैं। देश से उनका राष्ट्रपिता छीन लेने वाले नाथूराम का मंदिर हिंदू महासभा ने ग्वालियर के दौलतगंज इलाके में बनवाया। पिछले साल 9 नवंबर को इस मंदिर में बापू के सीने को गोलियों से छलनी करने वाले की अवाक्ष प्रतिमा लगाई गई है। Bjp सांसद साक्षी महाराज ने वर्ष 2014 में संसद की सीढ़ियों पर मीडिया के सामने खुलेआम कहा था, नाथूराम गोडसे हमारे आदर्श हैं, पूजनीय हैं। इसके बाद Bjp अध्यक्ष अमित शाह ने पत्र लिखकर स्पष्टीकरण मांगने की रस्म अदा की थी। जनसभा में जिला पंचायत अध्यक्ष Jyanvati singh ने स्थलीय समस्याओं का जिक्र करते हुए कहा कि यहां से Bjp विधायक बीते तीन बार से जीत रही है, मगर यहां की सड़कों तक को नहीं सुधार पाई है। प्रदेश की Bjp सरकार भी इस क्षेत्र के साथ दोयम दर्जे का व्यवहार कर रही है। सिंधिया Congresss चुनाव प्रचार अभियान समिति का अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार आदिवासी इलाके के तीन दिन के दौरे पर आए हैं। पार्टी सूत्रों के अनुसार सिंधिया इस दौरान आदिवासियों के बीच बैठकों और वन टू वन भी चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों, इस टॉपिक पे इतना ही। देश दुनिया से जुड़ी अपडेटेड न्यूज़ जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करें TheNewsBharti Hindi YouTube channel. Thank you friends, thank for watching. जय हिंद, जय भारत।